नमस्कार, मैं हूं अशोक श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं Janane Ka Haq. जी हां, Janane Ka Haq यानी देश का ऐसा अकेला टेलीविजन कार्यक्रम जो है आपके लिए, आपके हक के लिए। ये वो कार्यक्रम है जहां सूचना के अधिकार यानी आरटीआई से जुड़ा हर मसला, हर सवाल उठाते हैं हम, क्योंकि ये है हर एक आम आदमी का हथियार, सूचना का अधिकार। और आज के इस कार्यक्रम में हम विशेष रूप से जो मुद्दा उठाएंगे वो बहुत अहम मुद्दा है, बहुत संवेदनशील मसला है और वो मुद्दा है केंद्रीय सूचना आयुक्त यानी जो केंद्रीय सूचना आयोग है और आयोग से जुड़े जो तमाम आयुक्त हैं उनकी कार्यप्रणाली को लेकर और आयोग की फंक्शनिंग को लेकर, आयोग को जो दिक्कतें हैं उसको लेकर और आयोग के से जो शिकायतें लोगों की लगातार बढ़ती जा रही हैं उस मसले पर आज हम खास तौर से बात करेंगे। और आज हमारे इस कार्यक्रम में हमारे साथ शिरकत करेंगे सबसे पहले जो देश के प्रमुख सूचना आयुक्त रहे, केंद्रीय सूचना आयुक्त, मुख्य सूचना आयुक्त वजाहत हबीबुल्ला जी हमारे साथ है। वजाहत जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। और वजाहत जी इस वक्त जो है राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।
धन्यवाद।
तो हम इस कार्यक्रम को शुरू करते हैं। जैसे मैंने शुरू में कहा कि मामला ये बहुत गंभीर भी है और बहुत संजीदा मामला भी है और इसमें सबसे पहली बात, जो सबसे पहला जो सवाल हम आज के कार्यक्रम में उठा रहे हैं वो है केंद्रीय सूचना आयुक्त और केंद्रीय सूचना आयुक्तों की, बल्कि राज्य सूचना आयुक्तों की भी बात करनी चाहिए, उनकी नियुक्ति को लेकर जो है, क्योंकि ये आरोप अक्सर लगते रहे हैं कि जो तमाम केंद्रीय सूचना आयुक्त होते हैं और राज्य सूचना आयुक्त हैं उनकी नियुक्ति में पारदर्शिता नहीं है। खुद जो केंद्रीय सूचना आयुक्त रह चुके शैलेश गांधी, हालांकि अब वो रिटायर हो चुके हैं, उन्होंने यह मसला उठाया था। उन्होंने यह कहा था कि मेरी नियुक्ति प्रक्रिया जो थी वो भी पारदर्शी नहीं थी। आंध्र प्रदेश में हमने देखा था कि जो सूचना आयुक्तों की नियुक्ति को लेकर बहुत बड़ा आंदोलन हुआ था, लोग सड़कों पर उतर आए थे। अब यह मामला जो है सुप्रीम कोर्ट में है और सुप्रीम कोर्ट में एक जनहित याचिका के माध्यम से मसला पहुंचा है कि दरअसल जो सूचना आयुक्त हैं उनकी नियुक्ति के नियम क्या हों। क्या है ये पूरा मामला, ये हम आपको दिखाते हैं हमारे संवाददाता विनोद चौधरी की इस रिपोर्ट में।
केंद्रीय सूचना आयोग हो या राज्य सूचना आयोग, आयोग में आयुक्तों की नियुक्तियां शुरू से ही विवादों में घिरी रही हैं। सामाजिक संगठन अब तक आरोप लगाते रहे हैं कि सरकार अपने पसंदीदा अधिकारियों को रिटायरमेंट के बाद विभिन्न आयोगों में आयुक्त पद पर तैनात कर देती है। अब सूचना आयुक्तों की नियुक्ति का मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया है। सामाजिक कार्यकर्ता से नेता बने अरविंद केजरीवाल ने सरकार पर आरोप लगाया है कि सीआईसी में सरकार की नियुक्ति प्रक्रिया पारदर्शी नहीं है। अरविंद केजरीवाल ने इस मामले में एक जनहित याचिका दायर की है। हालांकि उच्च न्यायालय इस याचिका को खारिज कर चुका है, जिसके बाद मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा है।
ये केवल रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स को, जो इनके फेवरेट होते हैं, उन लोगों को इन्फॉर्मेशन कमिश्नर बना दिया जाता है। तो इन्फॉर्मेशन कमिश्नर केवल रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स क्यों बने? रिटायर होने वाले पुलिस वाले क्यों बने? ये तो जनता के बीच में से बुलाना चाहिए, इनको एप्लीकेशन मंगवानी चाहिए। और जो एप्लीकेशन आ जाए उसके ऊपर फिर कोई स्क्रीनिंग कमेटी हो, बताया जाए भाई इसको क्यों निकाला, उसको क्यों रखा। कोई पारदर्शिता हो तो होनी चाहिए ना, और जनता के बीच में से लेना चाहिए। जनता का मामला, राइट टू इन्फॉर्मेशन तो जनता का है, अफसरों का थोड़ी है। अफसरों ने तो खुद गड़बड़ कर रखी है, उन्हीं को इन्फॉर्मेशन कमिश्नर बना दोगे तो वो कभी नहीं देंगे इन्फॉर्मेशन। तो ये पूरा का पूरा जो है, इसीलिए आरटीआई आज काम करना बंद कर दिया, क्योंकि इन्फॉर्मेशन कमिश्नर्स जो हैं वो ही अपने खास लोगों को बना देते हैं।
इस याचिका पर सुनवाई में केंद्र सरकार ने कहा है कि आयुक्तों की नियुक्ति को किसी नियम में नहीं बांधा जा सकता। इसके लिए आरटीआई कानून में एक उच्च स्तरीय कमेटी के गठन का प्रावधान रखा गया है।
कोई गलती नहीं होगी अगर दूसरे क्षेत्रों से भी, चाहे वो कानून का क्षेत्र हो, साइंस टेक्नोलॉजी का हो, सोशल सर्विस का हो, जर्नलिज्म का हो, मास मीडिया का हो, अगर वहाँ से अच्छे अच्छे आदमियों को भी चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर या इंफॉर्मेशन कमिश्नर बनाया जाए।
मुख्य सूचना आयुक्त सत्यानंद मिश्र सहित वर्तमान सभी आठ आयुक्त पूर्व नौकरशाह हैं। खुद पूर्व केंद्रीय सूचना आयुक्त शैलेश गांधी कई बार कह चुके हैं कि आयुक्त की नियुक्ति में पारदर्शिता नहीं है।
आपने कहा कि आपकी नियुक्ति भी जो जिस, जिस तरह से हुई वो भी पारदर्शी तरीके से नहीं हुई।
वो वो पारदर्शी क्या, वो तो तुक्के में हुई, वो लॉटरी जैसे हुई मेरी नियुक्ति।
हम्म, हम्म। जी।
राजधानी दिल्ली में आलम यह है तो ज्यादातर राज्यों में भी हालात बेहतर नहीं हैं। कई राज्यों में राज्य सूचना आयुक्तों की नियुक्ति को लेकर धरने प्रदर्शन, यहां तक कि आंदोलन भी हुए हैं। तो दूसरी तरफ सूचना आयुक्तों की नियुक्ति को लेकर सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले के बाद कई राज्यों में आयुक्तों के पद खाली पड़े हैं। ऐसे में सूचना मांगने वालों की सुनवाई भला कौन करेगा?
आखिर क्या वजह है कि अपने पसंद के लोगों को कमिश्नर्स नियुक्त कर दिया जाता है? अभी अगर सीआईसी को देखें, केंद्रीय सूचना आयोग को देखें, तो सारे के सारे जो कमिश्नर्स हैं या तो आईएएस हैं या तो आईपीएस हैं, जबकि नियम में, आरटीआई के नियम में साफ-साफ लिखा है कि जो भी अलग-अलग क्षेत्रों के जो विद्वान हैं वो कमिश्नर्स नियुक्त किए जा सकते हैं। तो आखिर क्या वजह है कि सिर्फ आईएएस और आईपीएस ही? दिल्ली से कैमरामैन विनय तिवारी के साथ विनोद कुमार चौधरी, DD News.
तो हमारी रिपोर्ट थी। वजाहत साहब, सबसे पहले आपकी प्रतिक्रिया है। अब आप जिस तरह से नियुक्त हुए वो एक अलग प्रक्रिया, वो भले ही प्रक्रिया उस पर उंगलियां नहीं उठी, लेकिन अब जो तमाम सूचना आयुक्त नियुक्त हो रहे हैं उनकी नियुक्ति को लेकर कहा जा रहा है उसमें पारदर्शिता नहीं। आप सहमत हैं इससे? आपको लगता है?
काफ़ी काफ़ी समय से यह आंदोलन चली है कि हाँ ये बातें, ये पारदर्शिता, क्योंकि जो बेसिक उसूल है इस इस अधिनियम का वह है पारदर्शिता और जवाबदेही।
जी।
ये दो उसूल हैं जो जिसके जो बुनियाद है इस अधिनियम के। तो ज़ाहिर है कि इसमें किस प्रकार से सूचना आयुक्त नियुक्त होते हैं तो इसमें पारदर्शिता होना अवश्य आवश्यक है। सरकार ने इसमें काफ़ी बदलाव लाया है। जिस समय जो जब मैं नियुक्त हुआ था तो बिल्कुल ही किसी को पता नहीं, मुझे ही नहीं पता था कि मुझे मेरी नियुक्ति हो रही, जब तक कि वहाँ उस समय मंत्री जी जो थे उन्होंने मुझे सुबह बुल, बुला के मुबारकबाद दिया और मैंने कहा ये क्या काम है, तो उन्होंने वो वो ये भी इस, इसकी स्पष्टीकरण ना कर पाए।
जी।
किंतु ये है कि अब ज़माना बदल गया है।
हम्म।
यह बात स्वयं ही एक प्रशंसा है राइट टू इंफॉर्मेशन की कि अब लोग ये मांग कर रहे हैं कि इसमें पारदर्शिता हो रही होनी चाहिए।
जी। हम्म। विनोद हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ रहे हैं, सीधा इस पर बात करते हैं। विनोद, क्या वजह, क्या कारण आप देख रहे हैं इस पूरी बहस के पीछे? दरअसल ये शैलेश गांधी जी ने कहा और भी एक्टिविस्टों ने आवाज उठाई, अब मामला कोर्ट तक पहुंचा। अरविंद केजरीवाल साहब कहते हैं कि जो है इसमें जो अन्य लोगों को भी आना चाहिए। क्या कारण क्या है कि सिर्फ ब्यूरोक्रेट ही आजकल वहां पर पहुंच पा रहे हैं? इसके पीछे क्या चीज दिख रही है आपको?
दरअसल अशोक, इसमें सबसे बड़ी समस्या ही यही है कि चाहे जो भी हो, ऐसा माना जाता है, ऐसा कहा जाता है कि सरकार में जो सरकार के फेवर में जो अधिकारी काम किए हुए होते हैं उनको बदले में उनको इस तरीके के पोस्ट दिए जाते हैं। इस तरह के लोगों का मानना है अलग-अलग। लेकिन यहाँ पर अशोक, देखने वाली बात है, सोचने वाली बात है कि ठीक है, नियम है, कानून है। अरविंद केजरीवाल का जब हमसे बातचीत हुआ तो उनका भी यही कहना था कि आखिर सिर्फ ब्यूरोक्रेट्स ही क्यों, जबकि नियम और कानून में साफ-साफ लिखा हुआ है कि प्रबंधन का क्षेत्र हो या लॉ का जानकार हो या प्रौद्योगिकी का जानकार हो या पत्रकारिता का जानकार हो, जो उसमें महारत हासिल कर लिए हैं, उस उसमें जो महारत हासिल वाले लोग हैं उनको सूचना आयुक्त के पद दिया जा सकता है।
समाज सेवा से जुड़ा हो। जी। हम्म।
तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ यही प्रश्न उठता है अशोक की हम देखते हैं आंध्र प्रदेश में एक नेता को भी बना दिया गया था, सूचना आयुक्त के पद पर दे दिया गया था, और जो लोग हैं कहीं ना कहीं लोग, इसमें नियम कानून की बात नहीं, संवेदनशीलता की बात है।
जी।
थोड़े से सरकार को ध्यान रखना चाहिए कि आखिर हम जो ये पोस्ट दे रहे हैं लोगों के पास जाएगा, लोगों के पास बातें जाएंगी तो कहीं ना कहीं विवाद खड़ा होगा। दूसरी तरफ अशोक, सरकार का कहना है कि जो आयुक्त का जो पद है वो किसी नियम में नहीं बांधा जा सकता, निश्चित रूप से किसी नियम में नहीं बांधा जा सकता। लेकिन इस पर देखने वाली बात यह है कि लोगों के पास तो है ही बातें। सबसे बड़ी बात यही है अशोक कि यहाँ पर संवेदनशीलता दिखाने की ज़रूरत है, एक मैसेज देने की ज़रूरत है कि समाज के सभी लोग से आयुक्त के पद पर
बिल्कुल, शायद शायद यही मैसेज की बात विनोद आप रहेगा, शायद यही मैसेज देने के लिए आपने एक जो आप कह रहे हैं आपने सिफारिश की थी अब कि भाई सूचना की पारदर्शिता की बात है, जवाबदेही की बात है, तो इसमें तमाम तरह के लोग रहे हैं। ये मैसेज ना जाए, जैसे विनोद कह रहे हैं कि ये मैसेज जनता में ना जाए कि सरकार ने दरअसल कुछ अफसरों को उपकृत करने के लिए वहां भेज दिया, मैसेज नहीं, मैसेज गलत जा रहा है।
इसमें जो ये मैसेज आप कह रहे हैं कि कुछ कुछ गलत सा चला जा रहा है, इसके बारे में सरकार को एहतियात रखना चाहिए।
हम्म।
इसीलिए सरकार ने कुछ पोस्ट अभी बाकी रहे हैं, रखे हैं, उसमें ऐसे ही भरने का मेरे विचार में इरादा है। अभी वो किसी को नियुक्त नहीं कर पाए क्योंकि ये वाद विवाद चल रही है ख़ास तौर से क्योंकि सर्वोच्च न्यायालय का, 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 का आदेश आया है कि अब किसको बनाना है, कैसे बनाना है, इस पे अभी वाद विवाद चल रही।
जज सर्वोच्च न्यायालय का आदेश आ गया। हम्म
ये वाद विवाद हो जाए तो मुझे यकीन है कि आ, सरकार फिर इस पे दोबारा विचार करके देखेगी कि किस प्रकार से जाए, ताकि ऐसा मैसेज ना चला जाए कि किसी इनाम के तौर पे जो जिसको फेवर ब्यूरोक्रेट कहते हैं उसको दे दिया जाए।
हम्म
तो ये तो आपकी बात सही कही।
जी विनोद, लगता है कि मामला क्योंकि न्यायालय में भी है और जैसा कि वजाहत साहब भी कह रहे हैं कि बहस चल रही है और सरकार ने कुछ पद जो है अभी रिक्त भी छोड़ रखे हैं, तो शायद ये बहस किसी नतीजे तक पहुंचे तो उसके बाद जो है हमें शायद एक नए तरह का फॉर्मेशन दिखाई पड़ेगा सूचना आयोग का।
ऐसा उम्मीद की जानी चाहिए सरकार से, जब मामला सुप्रीम कोर्ट में है, खुद पीएमओ इस पर और डीओपीटी विचार कर रहा है कि जल्दी से।
हम्म
लेकिन सबसे बड़ी बात, देखने वाली बात अशोक ये है कि यहाँ सात सालों से, सात साल आरटीआई का हो गया, सात साल से पोस्ट अभी तक पूरा नहीं हो पाया है। जहाँ तक बात है कि इसको कैसे भरा जाए, तमाम तरीके के परेशानियां यहाँ के केंद्रीय सूचना आयोग में हैं। आपको पता है पेंडेंसी जो है लगभग एक साल हो चुका है। तो वहाँ पर जब हमारी कमिश्नर से बातचीत हुई, उन्होंने कहा कि चूँकि पोस्ट कम है और तमाम तरीके के इंफ्रास्ट्रक्चर की परेशानियाँ हैं आयोग के अंदर, इस वजह से पेंडेंसी भी बढ़ती जा रही है। कमिश्नर्स अगर नियुक्त हो जाएंगे तो इस तरह के परेशानियाँ दूर होंगी। तो कहीं ना कहीं सरकार और डीओपीटी और आयोग ये मिल करके बैठ कर के बातचीत करनी चाहिए।
हम्म
और निश्चित रूप से आरटीआई जो है आम लोगों का एक, आम लोगों के द्वारा किया जाने वाला एक कानून है। और मेरे ख्याल से अगर इस तरीके के आगे सोच विचार कर के बातें रखें तो आरटीआई के हक में बहुत अच्छा होगा। अशोक।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया विनोद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। और विनोद चौधरी हमारे संवाददाता जुड़े थे और Janane Ka Haq में जो सूचना आयोग हैं उनकी भूमिका को लेकर और भी कई सारे सवाल हैं, कई सारी कहानियां हैं, उन सब पर बात करेंगे पर इस छोटे से ब्रेक के बाद।